फ्रेंड्स, क्या आप जानते हैं यदि Lift की रोप टूट जाए तो क्या होगा? OSG क्या होती है, OSG कैसे काम करती है और OSG lift को रोकने में कैसे सहायक है? इन्हीं चारों सवालों के जवाब आज मैं लेकर के आया हूं इस वीडियो में। फ्रेंड्स, आइए वीडियो को करते हैं स्टार्ट और वीडियो के अंत तक वीडियो के अंत तक मेरी गारंटी है आपको ये सभी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। फ्रेंड्स देखिए, मैंने यहाँ लिखा है OSG in lift. सबसे पहले मैं ये बात करता हूँ OSG होती क्या है। OSG मीन्स, OSG की जो फुल फॉर्म है friend, over speed governor. Over speed governor means over speed को गवर्नर कंट्रोल करने वाला। यदि स्पीड जितनी हमने लिमिट दी है कि इतनी लिमिट की स्पीड है, अगर उससे ज़्यादा स्पीड हो जाती है तो उसको कंट्रोल करने वाला। मान लीजिए Lift की जो स्पीड है एक मीटर प्रति सेकंड है, ठीक है। अभी एक मीटर प्रति सेकंड है मतलब कि Lift जो है एक मीटर में एक सेकंड में एक मीटर ऊपर या एक मीटर नीचे आ जा सकती है। यानी ऊपर अगर 10 सेकंड चलेगी तो 10 यानी 10 मीटर ऊपर चली जाएगी, और अगर 10 सेकंड नीचे की तरफ चल रही है तो 10 मीटर नीचे आ जाएगी, ठीक है। तो फ्रेंड होता क्या है, यदि इसकी स्पीड कितनी 25% एक्स्ट्रा हो जाए, 25% एक्स्ट्रा यदि हो जाती है तो कितनी हो जाएगी, 1.25 मीटर पर सेकेंड। यदि इतनी स्पीड हो जाए तो इस स्पीड पे जाकर के इस Over speed governor काम कर जाता है, और Over speed governor काम करता है तो वो क्या करेगा कि जो Lift है हमारी उसको रोक देगा या उसको जाम कर देगा। That means हमारी Lift नीचे नहीं गिरेगी। तो ये किस दृष्टि में काम करता है कि Over speed की दृष्टि में जो इक्विपमेंट काम करता है उसको बोलते हैं Over speed governor. और ये किस में होता है, Lift में। फ्रेंड आज मैं OSG की ही बात करने वाला हूं, क्योंकि मेरी वीडियो पे, लास्ट वीडियो पे बहुत सारे कमेंट कई बार आ चुके हैं कि OSG के बारे में बताइए, OSG के बारे में। आज मैं उसी की बात कर रहा हूं। देखिए फ्रेंड, मैंने यहाँ एक ना डायग्राम बनाया हुआ है, मीन्स एक चित्र बनाया हुआ है, जिससे आपको ये सब चीज़ें क्लियरली समझ में आ जाए कि OSG कहाँ लगी होती है और कैसे काम करती है। पहली बात ये तो आप क्लियर हो गया कि Over speed governor जो होता है वो Over speed में जाने के बाद कंट्रोल करने के लिए होता है, इसलिए इसको OSG कहते हैं। तो देखिए OSG कहाँ लगी होती है फ्रेंड, ये जो मैंने बनाया हुआ है ये रूफटॉप मीन्स ये जो है मशीन रूम का फ्लोर है। ये जो Lift का मशीन रूम होता है उसका फ्लोर, यानी जहां पर Lift का ऊपर मशीन कसी रहती है, ये Lift का मशीन रूम है, ठीक है। और मशीन रूम का फ्लोर है, बेस, ठीक है। और ये उसके नीचे पूरी साफ्ट है। अगर आप इसको देखें तो ये मैंने साफ्ट बनाई हुई है। मान लीजिए हमारी बिल्डिंग जो है 10 फ्लोर की है, तो 10 फ्लोर के ऊपर जो टेरिस होगा जहां मशीन रूम होगा, तो मशीन रूम का जो फ्लोर है ये वो है, और वहां से जो साफ्ट है नीचे बेसमेंट तक है जहां लास्ट स्टेज है, ठीक है। तो ये मैंने साफ्ट बनाई हुई है, ये जो आप देख रहे हो ये क्या है, मशीन रूम का फ्लोर। मैं लिख देता हूं मशीन रूम का फ्लोर, ठीक है फ्रेंड। और इस पर ऊपर Lift की मशीन कसी हुई है, Lift कसी हुई है, अंदर कार चलती है इसमें। तो अब आप देखिए फ्रेंड, ये जो है ये OSG है। क्या है ये? OSG।
ये तो OSG का सिस्टम यहां से और नीचे तक होता है lift तक। OSG में क्या होता है फ्रेंड, इस पर एक फ्री व्हील होता है, ये इसको कहते हैं, ये यू शेप का, यू शेप का व्हील होता है, मींस इस टाइप का ये व्हील होता है और इसमें रोप चलती है, ये जो है ये रोप चलती है, ये जो होता है इस तरीके से ऐसे रोप चलती है। तो फ्रेंड फ्रेंड ये दो व्हील है, एक ऊपर लगा हुआ, पुली भी बोलते हैं हम इसको, और एक नीचे लगी हुई है। एक चीज़ और इनमें गौर करने की एक चीज़ होती है फ्रेंड कि ये तो फिक्स होता है, ठीक है, इसमें मूवेबल मीन्स घूमता तो है लेकिन इसमें फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती। लेकिन जो नीचे वाला लगा हुआ होता है वो जो हमारी शाफ्ट होती है, शाफ्ट के एक साइड पे इस तरीके से माउंट होकर के और आगे बढ़ा करके इस पर पुली लगी हुई होती है जिस पर एक रोप चलती है फ्रेंड। तो ये रोप नीचे आकर के इस पुली के नीचे से ऊपर यहाँ आती है, आप ये मान के चलिए अभी पहले, ठीक है। तो फ्रेंड ये क्या होता है, ये जो ये इसमें कनेक्ट है तो ये क्या है, मूवेबल होता है हल्का सा ऐसे, ठीक है। मीन्स जब इसको जर्क लगे तो ये ऊपर मूव हो सके थोड़ा बहुत। वैसे स्प्रिंग से टाइट रहता है, यहाँ से स्प्रिंग की से टाइट रहता है, बिल्कुल परमानेंट नहीं होता है, लेकिन ये मूव हो सके हल्का सा, ऐसी इसमें फ्लेक्सिबिलिटी रहती है कि ये थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सके जिससे ये टूटे ना। मान लीजिए जब ये एक्टिव हो या काम करे तो ये टूटे ना, इसलिए थोड़ा सा फ्लेक्सिबल होता है, ठीक है। अब इसमें होता क्या है फ्रेंड, देखिए ये एक रोप है, क्या है ये, OSG रोप बोलते हैं इसको, OSG रोप, ठीक है, ये OSG रोप है। अब इसमें होता क्या है फ्रेंड, ये जो OSG रोप होती है इसका ये कनेक्टर है, और ये कनेक्टर जो है, जो ये lift का कार बनाया हुआ है, क्या है फ्रेंड ये ये कार है lift की, मीन्स जिसमें पैसेंजर आते और जाते हैं वो है ये कार। तो ये कार का कार टॉप है, आप ये ध्यान रखिए कि कार का कार टॉप है। और इसमें क्या है, ये कनेक्टर है, इस कनेक्टर में रोप का एक सिरा ये जुड़ा है और पूरा घूम करके नीचे से घूम करके फिर दूसरा सिरा यहाँ जुड़ा है। और ये जो कनेक्टर है ये इस पर lift के ऊपरी हिस्से पर, यानी जो lift की छत रहती है, कार की टॉप होता है, कार टॉप, उस पर परमानेंटली कनेक्ट रहता है। क्या रहता है, कनेक्ट रहता है फ्रेंड ये कार के साथ, ठीक है। अब होता क्या है, अब आप देखिए जब कार नीचे की दृष्टि नीचे की तरफ जाएगी, मान लीजिए कार जा रही है डाउन, अभी मैं इसको लिख दूं कार जा रही है डाउन, ठीक है, तो कार जा रही डाउन तो ये सिरा नीचे जाएगा और ये ऊपर आएगा, ठीक है, क्लियर है। अब जब कार डाउन जाएगी तो जो इसका सिरा है ये नीचे और ये ऊपर, तो फ्रेंड जैसे कार नीचे आती है तो ये पुली इस डायरेक्शन में घूमती है, ठीक है, और ये वाली इस डायरेक्शन में। लेकिन जब कार ऊपर जाती है तो इसकी डायरेक्शन चेंज हो जाती है, यानी डायरेक्शन ये हो जाएगी और उसकी डायरेक्शन ये हो जाएगी। तो ये कार, ये जो होता है नीचे की डायरेक्शन में ये होते हैं और ये इस तरीके से भी फ्रेंड चलेगी, ठीक है। जब कार ऊपर जाएगी तो इसको ऊपर लेके जाएगी। मीन्स कहने का ये है कि ये जो रोप होती है, ये रोप किसी मोटर से या किसी भी और चीज़ से कनेक्ट नहीं होती है, ये कार के अकॉर्डिंग चलती है। कार ऊपर जाएगी, यानी कार जितनी तेजी से नीचे आएगी उतनी ही इसकी स्पीड हो जाएगी। कार अगर अपनी लिमिटेड जितनी उसकी मान लो एक मीटर, डेढ़ मीटर या दो मीटर की लिमिट है, एक दो मीटर की स्पीड है, तो दो मीटर की स्पीड से जब तक चलती रहेगी तो ये काम अपना नॉर्मली करती रहेगी और ये जो है Over speed governor ये एक्टिव नहीं होगी। ठीक है, जैसे ही दो मीटर से स्पीड 25% जेड ज़्यादा हो जाएगी यानी ढाई मीटर हो जाएगी तो ये एक्टिव हो जाएगी और ये एक्टिव हो जाएगी तो क्या करेगी मैं वो बताना चाहता हूँ फ्रेंड। तो ये तो आप समझ गए कि ये यहाँ कनेक्ट है और ये इसमें परमानेंटली कनेक्ट है। उसके बाद लीवर की सहायता से ये दूसरी तरफ। अब ये जो कार है फ्रेंड, इस कार के बेस में नीचे शाफ्ट में जाकर के जो कार का नीचे, ये तो है टॉप, ठीक है, और ये है बॉटम, ठीक है। तो बॉटम में दो साइड में गियर लगे रहते हैं, क्या बोलते हैं इसको, गियर। ये लगा है और ये लगा है, ये है ब्रेकिंग गियर, ब्रेक गियर बोलो इसको, या ब्रेकिंग गियर कैसे होते हैं मैं आपको बताऊंगा। तो इनसे फ्रेंड क्या होता है, ये नीचे लगे होते हैं और ये यहां से कनेक्टेड होते हैं इससे, ये दोनों कनेक्टेड। इसमें क्या है, ये वाला जो पार्ट है ये फिक्स है और ये वाला जो पार्ट है मूविंग है, ये हल्का सा मूव करता है और ये फिक्स है। कैसे मूव करता है वो मैं बताता हूँ। अभी पहले ये देख लेते हैं कि ये काम कैसे करती है OSG. देखिए फ्रेंड, OSG में क्या होता है कि ये एक, ये तो बाहरी व्हील है और व्हील पर ही एक अंदर जो है गियर लगा रहता है और इस गियर की इस तरीके से नॉब रहती है। ये देख रहे हैं ना आप, ये गियर बना हुआ है इस तरीके से, ये ऐसे रहता है। तो अब आप देखिए कि जब ये नीचे जाएगा, जब कार नीचे जाएगी, जब नीचे जाएगी तो ये जो है ऐसे चलेगा। कैसे चलेगा, ऐसे चलेगा। जब ऐसे चलेगा तो ये गियर जो है इस साइड में चलते रहेंगे। अब जब नॉर्मल कंडीशन है तो इसमें क्या है, ये एक नॉब लगी रहती है फ्रेंड, हुक बोलो या नॉब बोलो, और इसी से एक बॉल कनेक्ट रहती है इस साइड में। तो जब स्पीड ज़्यादा होती है तो ये बॉल क्या है, बाहर की तरफ भगती है। बॉल जब बाहर की तरफ जाएगी, जैसे ही स्पीड 25% एक्स्ट्रा होगी तो ये बाहर भगेगी और ये जो नॉब है वो इसमें फंस जाएगी। किसमें, अभी तो नॉर्मली कंडीशन में चल रही है, तो ये किस में फंस जाएगी, कंडीशन क्या हो जाएगी, जैसे 25% एक्स्ट्रा जाएगी ये यहां आ जाएगी फ्रेंड, ठीक है, ये इसमें फंस गई। अब ये इस टीथ में फंस गई तो क्या करेगी कि ये जो है रोप को नीचे जाने के लिए रोक देगी। ये इसमें फंस गया, ये परमानेंट रहता है फ्रेंड और ये मूविंग है। तो जब ये इसमें फंस जाएगा तो इस रोप को झटका देगा, यानी रोप को क्या करेगा, ऊपर की तरफ खींचेगा, रोप को रोकेगा। जब रोप को ऊपर की तरफ खींचेगा तो फ्रेंड ये जो लीवर हैं इसके, ये जो लीवर हैं, ब्रेक लीवर बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, ब्रेक लीवर, यानी ये जो है इस टाई रोड से जुड़े हुए हैं, इनको रोड बोलते हैं, इस रोड की सहायता से जुड़े हुए हैं, ये क्या है, अंदर चले जाएंगे, ऊपर चले जाएंगे। जैसे ही ये ऊपर जाएंगे तो ये रेल के साथ कनेक्ट होते हैं और वो इसको रोक देंगे, यानी Lift को रोक देंगे। कैसे लगे होते हैं गियर में आपको आगे बताता हूँ, तो ये चीज़ आपको समझ आ जानी चाहिए। अब फ्रेंड देखिए, तो ये ब्रेक लग जाएंगे, आप ये मान के चलिए कि ब्रेक है, जैसे ही ये इसमें फंसा तो ये रोप तो नीचे नहीं आएगी, अब कार तो लेकिन नीचे आ रही है। जब कार नीचे आ रही है, क्योंकि नीचे की कंडीशन में कार आ रही है, तो ये तो ये ऊपर खींचेंगे तभी तो कार रुकेगी, अदरवाइज कार तो नीचे आएगी। अब होता क्या है, मान लीजिए कि ब्रेक लगे हुए हैं, अगर ये कार ऊपर की ऊपर की तरफ चल दे, यहाँ हल्के लग गए और कार ऊपर चले, तो फ्रेंड ये इस तरीके से डिजाइन है कि ये ऊपर की तरफ अगर जाती है, यानी इस डायरेक्शन में अगर घूमती है पुली, तो ये हमारा काम नहीं आएगा, यानी ऊपर की तरफ जा सकती है कार जो है, ऊपर की तरफ जा सकती है, लेकिन ब्रेक लगने के बाद कार नीचे की तरफ नहीं आ सकती। ठीक है, तो ये आपकी उसमें क्लियर हो गया। OSG जब एक्टिवेट होती है तो कार को नीचे नहीं आने देगी, लेकिन कार अगर हम ऊपर की तरफ लेंगे तो कार ऊपर हो सकती है। वैसे फ्रेंड नॉर्मली ये होता है कि अगर हम ट्रिप करके चेक कर रहे हैं तो उस कंडीशन में नीचे ऊपर किया जा सकता है, लेकिन अगर ये फ्री फॉल गिरी है और उस कंडीशन में सेफ्टी हमारी एक्टिवेट हुई है 25% Over speed हो करके, तो क्या करते हैं, ये ब्रेक जो हमारी रेल चलती है साइड में रेल पर अटक कर जो हमारी कार चलती है उसको पकड़ लेते हैं, यानी उसको ख़राब कर देते हैं, खरोंच देते हैं, और वहाँ से फिर वो Lift हिल नहीं पाती, ऊपर की तरफ ना नीचे की तरफ, खोल के ही निकालनी पड़ती है। ठीक है, मगर जब हम इसको टेस्ट करते हैं OSG को, तो उस कंडीशन में हम इसको ऊपर की तरफ ले सकते हैं। जब हम ऊपर लेंगे तो ये चलता रहेगा, लेकिन ये मैनुअली ही हमें ऊपर करना पड़ेगा, ये निकलेगा नहीं। आप सोचो कि एक बार ट्रिप होने के बाद ये फिर जो वापस आ जाएगा अपनी स्थिति में, नहीं आएगा। इसको क्या करना पड़ेगा, मैनुअली ही रीसेट करना पड़ेगा। अब देखिए, मान लीजिए हमने टेस्ट कर लिया, तो फिर हम क्या करेंगे, इसको मैनुअल रीसेट कर देंगे, यानी हाथ से ही इसको ऊपर उठा देंगे, तो ये अपनी इस पोजीशन पे आ जाएगा और Lift ऊपर की नीचे की तरफ चलती रहेगी। लेकिन इसके साथ साथ फ्रेंड एक और चीज होती है कि ये तो हो गया मैनुअली। अब फ्रेंड देखिए, मान लीजिए मैनुअली ब्रेक तो लग गए, मान लो फ्री फॉल हो रही है, ब्रेक लग गए, लेकिन ब्रेक लगने के साथ साथ Lift की सप्लाई भी तो कट जानी चाहिए, उसकी सारी सेफ्टी, सारा सब कुछ, सप्लाई भी तो बंद हो जानी चाहिए ना, उसका कंट्रोल सिस्टम भी तो बंद हो जाना चाहिए। तो उस कंडीशन के लिए क्या होता है फ्रेंड, यहाँ एक लीवर लगा रहता है इसी में, इसके दूसरी साइड जब हम देखेंगे तो उसमें एक ऐसे लीवर लगा रहता है और इसमें यहाँ स्प्रिंग रहती है, ठीक है, ये ऐसे निकला रहता है, और यहाँ पे एक इलेक्ट्रिकल स्विच लगा रहता है इस तरीके से, ठीक है। तो जैसे ही ये फ्री फॉल होता है, ये एक्टिव होती है, तो ये जो लीवर है ये अंदर की तरफ धकेल देता है। ये क्या है, अंदर की तरफ धकेलता है, और ये जो है ट्रिप होकर के यहाँ से ये जो स्विच है, ये स्विच जो है यहाँ से नीचे की अवस्था में नीचे गिर जाएगा या ऊपर गिर जाएगा। यानी क्या करता है, ये उसकी कंट्रोलिंग सप्लाई को काट देता है Lift की, ठीक है, ये नीचे आ जाएगा। फिर हम इसको क्या करेंगे, मान लो रिसेट करना है तो इसको फिर से हम ऊपर की तरफ करके ऐसे सेट कर देंगे, ठीक है, ऐसे सेट रहेगा। तो ये नॉर्मल कंडीशन है इसकी। लेकिन जब ये ट्रिप करेगा तो ये इसको पुश कर देता है और ये जस्ट नीचे आ जाता है। तो जो हमारा यहाँ एनसी बना हुआ था वो एनओ हो जाता है और Lift का कंट्रोल सिस्टम खत्म हो जाता है, यानी Lift की सप्लाई, कंट्रोलिंग सिस्टम, कंट्रोलिंग सप्लाई खत्म हो जाती है, जिससे Lift जो है ऑपरेट होना बंद हो जाती है, जहां है वहीं सप्लाई उसकी रुक जाएगी, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड, ये मैंने सीप बनाई हुई है, क्या है, सीप बोलते हैं इसको, ठीक है। तो इस सीप पे ये है मेन रोप, क्या है, मेन रोप, और ये है OSG रोप, ठीक है, ये तो आप जानते हैं। ये फ्रेंड है काउंटर वेट, ठीक है, ये काउंटर वेट है। तो Lift चलती तो ऐसे ही है। अब दिक्कत क्या है, ये मैंने जो है समझाने की वजह से यहां बनाया है, अदरवाइज ये सब चीजें दिखती नहीं है। इसको दिखाने की वजह से मैंने कार छोटी बनाई है। नॉर्मली कार जो रहती है इस साइज की रहती है और ये एक साइड में रहता है, ठीक है। तो अब होता क्या है, देखिए जो हम साफ्ट देखते हैं, साफ्ट में दोनों साइड ये कार रेल चलती हैं, रेल चलती हैं, और इन रेल में Lift जो कार होती है वो फंस के चलती है, ठीक है, इस तरीके से। यहाँ जो है ग्रुप बने रहते हैं, यानी ऐसे you type के बने रहते हैं, और इसमें ये रेल है, ठीक है, और ऐसे इधर भी बने रहते हैं फ्रेंड। ये देखिए, जैसे मान लीजिए मैं बना देता हूँ ये इस तरीके से, तो ये इसमें रेल है और इसमें भी ऐसे है, ये इसमें रेल है, ऐसे फंस के चलती है, ये ग्रुप चलते हैं, और इसमें यही ब्रेक लगे होते हैं। तो ब्रेक ये जो होते हैं, ये ब्रेक, ये जो ब्रेक है, ये सिस्टम फ्रेंड ऐसा होता है, आपको मैं यहाँ दिखाता हूँ, यहाँ देखिए ये सिस्टम। तो ये जो है एक तरह से यू है, इस तरीके का होता है। तो ये जो पोर्शन है इसका, यानी ये जो पोर्शन है ये, ये कार पे टाइट रहता है। कहाँ? इस कार पे टाइट है, रेल पे टाइट नहीं होता फ्रेंड, कार पे टाइट होता है। तो ये काम कैसे करता है, तो देखिए ये जो सिस्टम दिखाया है ये इसमें कनेक्ट जो है, जब ये नॉर्मल एक्टिवेट होगी तो ये क्या करेगा, ये वहीं रुक जाएगा सिस्टम, ये सिस्टम रुक जाएगा तो इनको खींचेगा, इसको किसको, इसको खींचेगा। इसका अरेंजमेंट कैसा है, ये जो है कार रेल, जो साइड में रेल लगी रहती है जिसमें कार फंस के चलती है, ये वो रेल है, ठीक है, क्या है, रेल। और ये है ब्रेक, ये सिस्टम, ये इसका मूविंग पार्ट है, ठीक है, और ये इसके फिक्स्ड पार्ट हैं। तो ये जो फिक्स्ड पार्ट है, ये घोड़े की नाल होती है, इस तरीके का है। तो ये जो है ये कार पे कसा रहता है और इसका रेल के साथ साथ चलता है, ये भी नीचे नीचे, ठीक है। तो अब देखिए इसमें क्या अरेंजमेंट होता है, जैसे ही ये ऊपर की तरफ खिंचता है, क्योंकि ये OSG, ये OSG वायर है, ऊपर वाला जो OSG वायर है ये, इसके सहायता से यहाँ जो कनेक्ट है, तो ये दोनों तरफ है, ये मैंने एक बनाया हुआ है। तो ये इसमें अब जब ये जाम हो जाएगा तो ये क्या करेगा, इस लीवर को ऊपर खींचेगा। जैसे ही इस लीवर को ऊपर खींचेगा तो इसकी पोजीशन क्या है, ये इस तरीके से बना हुआ है, यानी यहाँ पतला है यहाँ मोटा है। तो जब ये अंदर जाएगी फ्रेंड, ये सिम अंदर जाएगी, तो इसको क्या है, जो इसमें हम एक एक एम एम का ये, ये जो गैप है, ये वन एम एम से दो एम एम के आसपास होता है। क्या होता है, एक एम एम से दो एम एम होता है ये गैप। और ये इधर भी गैप जो होता है इसमें वो भी एक से दो एम एम होता है। तो ये क्या कर देता है, ये अंदर जाके फंस जाएगा और ये क्या करेगा, इसको जाम कर देगा। अब ये टीथ देखिए उल्टे हैं, क्योंकि रेल तो ऊपर की तरफ है और जब ये जाएगा नीचे की तरफ तो फ्रेंड ये जो टीथ हैं ये इसको खुर्च देंगे, यानी इसको टाइट कर देंगे। आप ऐसे समझिए कि जैसे अगर कोई गैप है तो उसमें हम खप्पच लगा देते हैं, सेम वही प्रोसीजर यहां अपनाया जाता है, ठीक है। लेकिन इसमें टीथ होते हैं दोनों साइड में, तो ये टीथ क्या है, इसको तुरंत जाम कर देते हैं। और फ्रेंड जब OSG एक्टिवेट होती है तो ये ट्रायल की कंडीशन में नहीं, मीन्स जब हम ट्रिप सेट करके देख रहे हैं इसको, OSG को ट्रिप करा के और चेक कर रहे हैं, तो उस कंडीशन में नहीं होता, क्योंकि उस कंडीशन में क्या है, स्पीड नॉर्मल रखते हैं, नॉर्मल से भी कम रखते हैं हम, तब हम ट्रिप करा के देखते हैं कि हिल रही है कि नहीं हिल रही है। लेकिन जिस कंडीशन में 25% एक्स्ट्रा स्पीड पे जब ये एक्टिवेट होती है तो ये जो टीथ है फ्रेंड, ये रेल को खुर्च देते हैं, रेल को उखाड़ देते हैं और उस कंडीशन में हमें Lift की दोनों साइड की रेल बदलनी पड़ती है। ठीक है, तो फ्रेंड समझ गए होंगे आशा करता हूं। ये ऊपर की तरफ जाएगा और सिम की तरह काम करेगा, जो एक तरफ इधर एक एम एम, एक एम एम इधर गैप है, इस गैप को भर देगा और ये बिल्कुल इतना टाइट कर देगा। जितनी Lift नीचे जाएगी तो ये गियर तो नीचे जाएगा, ये वाला नीचे की साइड, लेकिन ये नीचे नहीं जाएगा क्योंकि ये OSG वायर के साथ बंधा हुआ है, तो ये रुक जाएगा। तो जब ये नीचे आएगा तो इसमें यहाँ चढ़ता चला आएगा और जब जैसे ही ऊपर चढ़ेगा तो फ्रेंड ये खप्पच की तरह काम करेगा और ये इसमें फंस जाएगा, टाइट कर देगा और इसको Lift को नीचे नहीं आने देगा, कार को किसी भी कीमत पर नीचे नहीं आने देगा। फ्रेंड आशा करता हूं आप OSG के बारे में समझ गए होंगे। ठीक है, मैं नेक्स्ट वीडियो इसकी सेटिंग का उसका बताता हूं कि जो OSG होती है, OSG को टेस्ट कैसे करते हैं फ्रेंड। OSG एक्टिवेट करा के हम टेस्ट भी करते रहते हैं बीच बीच में, तो मैं प्रैक्टिकल वीडियो नेक्स्ट वीडियो आपका लेकर के आऊँगा। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। फ्रेंड अगर वीडियो मेरा पसंद आया हो तो उसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को शेयर करना ना भूलें। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। फ्रेंड अगर इसके बाद भी आपके दिमाग में कोई क्वेरी है तो आप नेक्स्ट वीडियो जरूर देखना, उसमें क्लियर हो जाएगी, और फिर भी क्लियर नहीं होती तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं उसका जवाब जरूर दूंगा।